लिबर्टी नहीं दूं आपको।
नहीं, क्यों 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 नहीं, किस लिए, किस लिए आप गाली देने लायक है?
udit raj udit raj आप मुझे बोलने तो दो जी।
आपसे सवाल पूछे तो गाली देने लायक है।
नहीं, वो तू अरे तो बोलने दो कि हट जाऊं।
कमाल की बात है, आपको, आपको तहजीब नहीं है कैसे एक पत्रकार से बात की जाती है।
आप तू तू आप तू तू अरे भाई क्या बात है, मैं हटता। अरे भाई udit raj udit raj कह रहे हैं, आपका नौकर हूं क्या?
नहीं, हट जाओ फिर, हट जाओ, अभी कहते हैं तुरंत हटो आप, आप लायक नहीं हो बुलाने के कार्यक्रम के अंदर, आप इतनी बदतमीजी से बात कर रहे हो, जाओ यहां से।
नहीं हट,
I will never call you. आप जिस तरह से बदतमीजी से बात कर रहे हैं, गाली देने के लायक हो। पब्लिक आपका क्या हाल कर रही है समझ नहीं आ रहा क्या? पब्लिक क्या हाल कर रही है तुम्हारा? पब्लिक ने तुम्हारा हाल बिगाड़ दिया है, लेकिन तुम्हें चैन नहीं पड़ रहा। ऑडियो खोलिए इनका, ऑडियो नहीं आ रहा इनका।
मैं जब मैं तुम्हें लिबर्टी दिया, दलाल कहीं के।
नहीं नहीं, तुम गाली गलौज करते हो लोगों के साथ, गाली देकर तुम अपनी, अपनी दुकान चलाना चाहते हो। तुम्हारी दुकान बंद हो चुकी है, उसका शटर डाउन है, गाली देके भी खुलेगा नहीं udit raj. और आज के बाद किसी पत्रकार को गाली गलौज मत करना। आज के बाद कसम खाओ किसी पत्रकार से गाली गलौज नहीं करोगे। अगर गाली गलौज करोगे तो तुम्हें कोई बुलाएगा नहीं। बदतमीज आदमी हो तुम। हटाइए इसे स्क्रीन से, हटाइए इस व्यक्ति को स्क्रीन से।
देखिए देखिए सॉरी, मैं माफी चाहता हूं, मैं इंटरवीन कर रहा हूं कि ओबीसी समाज को गाली देना, जज की जीभ काट देंगे, किस प्रकार से पत्रकार की हवा निकाल देंगे, पत्रकारिता को गाली देना, मुझे लगता है यही तो Congress का एक, एक प्रकार से चरित्र बन चुका है। और इसीलिए इतने बड़े वक्तित्व, महाराष्ट्र के इतने वरिष्ठ नेता को भी लालची और कायर कहा जाता है। यही वो मानसिकता, और ये मोहब्बत की दुकान नहीं, ये नफरत, गाली और धमकी की दुकान Congress पार्टी तब्दील हो चुकी है। सुरेंद्र राजपूत बैठे, अधिकृत प्रवक्ता है, क्या udit raj के दिए गए बयानों पर वो इत्तेफाक रखते हैं? क्या लालची से लेकर जो अब तक जिस प्रकार की शब्दावली इस्तेमाल की गई और हवा निकाल दी, इस प्रकार का जो एक पत्रकारों के खिलाफ बार-बार हमला किया जाता है, क्या सुरेंद्र राजपूत इसको कंडोन करते, कंडेम करते?
ठीक है, मुझे लगता है वो विषय नहीं है, विषय, विषय पर हम आते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है।
नहीं, मूल विषय यही है ना कि बात कोई रखे तो लालची आप अपने एलाय को भी बोल देते हैं।
जी जी नहीं नहीं, देखिए, हो सकता है, मुझे लगता है अपने घर में किसी से झगड़ के बैठे होंगे जो इस तरह की शब्दावली का इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन मुझे, आ, आ, मैं सुरेंद्र, आ, राजपूत के पास जाऊंगा, लेकिन उससे पहले मुझे शुभ्राष्ट्रा के पास जाना है, जानी मानी राजनीतिक विश्लेषक हैं। शुभ्राष्ट्रा, आप लेखिका भी हैं। पॉलिटिक्स is a एक नैरेटिव बिल्डिंग की गेम होती है। नो डाउट बीते कुछ दिनों में rahul gandhi ने भारत जोड़ो यात्रा करी और भारत जोड़ो यात्रा में उन्होंने एक तरह से एक अपनी इक्विटी बनाने की कोशिश करी जो कि जायज है, हर नेता को वो अधिकार है। लेकिन उस इक्विटी को डाइल्यूट जिस तरीके से किया गया है बीते दो महीनों के अंदर, what you have to take, what you have to say on that? क्योंकि नेताओं को छोड़ना, ghulam nabi azad का कहना कि, अ, एक let go attitude है, अ, rahul gandhi का, जो जाता है वो चला जाए।
अमिश जी, जी आमिष जी, बहुत ही व्यापक रूप में आपने सवाल पूछा है, लेकिन जिस संदर्भ में बात हो रही है उससे और आज की का जो घटनाक्रम हुआ आपके शो पे उस सबको जोड़ करके मैं कुछ बातें कहना चाहती हूँ। देखिए, राजनीति सही बात है, नैरेटिव बिल्डिंग का खेल है, नैरेटिव बहुत इंपॉर्टेंट होता है पॉलिटिक्स में, लेकिन मुझे लगता है कि Congress हो या बीजेपी हो, भारत का जो मूल नीति निर्माण की जो परंपरा है वो ऐसी है कि बहुत ज्यादा विचलन हो नहीं सकता। तो लब्बो लुआब इतना है कि आप अपनी राजनीति किस प्रकार से कर रहे हैं, आपका जन जुड़ाव किन किस तरीके का है और आप अलग-अलग जन समूह के अवयवों से कैसे मिलते हैं, कैसे बात करते हैं, पूरी राजनीति इसी से रेखांकित होती है। आज Congress पार्टी जिस तरीके से समाज के हर वर्ग के साथ लड़ झगड़ कर बैठी है और हर वर्ग को जिस तरीके से वो गाली गलौज करती है, ये कहीं कहीं से भी rahul gandhi की जो भी मूल अवधारणा रही हो भारत जोड़ो यात्रा को लेकर के, उससे तो मुझे मेल खाता नहीं दिखता। आज मैं आपको साधुवाद देना चाहती हूँ आमिष जी, क्योंकि फाइनली मुझे लगता है प्राइम टाइम ने में किसी एंकर ने यह निर्णय लिया कि एक हद के बाद अगर आप अपनी भाषाई मर्यादा पार करेंगे तो आपको हटाया जाएगा। और यही कारण है आमिष जी कि मैंने आपके शो पे कई बार Congress के बदतमीज प्रवक्ताओं जैसे अलका लांबा को मैंने बिल्कुल ही डीलेजिटिमाइज किया है। मेरी जैसी आवाजें उनके साथ बैठने लायक नहीं है। आप ही के शो में सुरेंद्र जी भी हैं, तीखी बहसें होती हैं, बहुत तीखी बहसें होती हैं और विचारधारात्मक रूप से हम कभी अग्री नहीं करते, लेकिन कभी गाली गलौज के स्तर पर बात नहीं होती। तो मुझे लगता है कि आगे आने वाले समय में अगर rahul gandhi को जेन्युइनली एक सीरियस नेता के रूप में उभरना है तो उनकी जो टीम है उसमें सुरेंद्र राजपूत जैसे लोगों को ही जगह मिलनी चाहिए, क्योंकि अगर आप udit raj जैसे गुंडे या, या अलका लांबा जैसे गुंडों को, मवालियों को बिठा करके रखेंगे, सुप्रिया श्रीनेत जैसी बदजुबान औरतों को बिठा कर रखेंगे, तो आपकी पार्टी का जो, जो लोग, हमारे जैसे लोग जो सही में हम लोग स्वतंत्र लोग हैं और हम चाहते हैं कि हम Congress पार्टी को वोट दें, लेकिन कारण तो बताए कोई।
जी जी। ठीक है, एक एक
जिस तरीके से उलझ करके आपके यहाँ से पत्र, आपके यहाँ से लोग जा रहे हैं, वैसे तो संभव नहीं है, बिल्कुल संभव नहीं है कि हम Congress पार्टी की तरफ आंख उठा करके भी दोबारा देखें।
ठीक है, क्या आपको लगता है सुरेंद्र राजपूत, सुरेंद्र राजपूत जी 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 you made your point. Surendra Rajput, क्या आपको लगता है जो रविशंकर प्रसाद?